नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विजय कुमार, आप देख रहे हैं comics pitara चैनल को। तो चलिए दोस्तों, manoj comics में trikaaldev की इस शानदार कॉमिक्स को शुरू करते हैं, जिसका नाम है Kaali khopdi। तो आप देख सकते हैं इसका कवर पृष्ठ जो कि कुछ इस तरह का है। तो चलिए इसके शानदार स्टोरी को शुरू करते हैं। भयानक पर्वतों पर बने विशाल सर्प महल में कौन हो तुम? मुझे यहाँ क्यों लाया गया है? मुझे Kaali khopdi कहते हैं। मैं तेरी बलि देकर विश्व सम्राट बनना चाहता हूँ। अपनी इस इच्छा को जब मैंने अपने इष्ट देव रक्तासुर के सामने रखा तो उन्होंने कहा, वत्स, इसके लिए तुम्हें शैतान देवता को प्रसन्न करना होगा और उन्हें प्रसन्न करने के लिए महर्षि अग्निवेश की अग्नि देवता के दिव्यास्त्र से बलि चढ़ानी होगी। महर्षि अग्निवेश की बलि? तब उन्होंने मुझे तुम्हारे trikaaldev और अग्नि देवता के दिव्यास्त्र के बारे में बताया और बोले, अमावस्या की रात को शैतान देवता का आवाहन करना, तुम्हारी मनोकामना अवश्य पूर्ण होगी। इतना कहकर रक्तदेव अंतर्ध्यान हो गए। उस दिन मैंने कसम खाई, मैं अग्निवेश की बलि चढ़ाकर ही दम लूंगा। मूर्ख, तेरा यह सपना कभी पूरा नहीं होगा। क्यों? कौन रोकेगा मुझे? मेरा शिष्य trikaaldev. trikaaldev? <laughs> उसी का तो इंतजार है, दिव्यास्त्र उसी से तो छिनना है मुझे। इधर कौशल नगर के राजमहल में, क्या कह रहे हो तुम? मैं सच कह रहा हूँ, गुरुदेव का अपहरण हो गया है राजकुमार। कैसे हुआ ये सब? सारी बात बताओ। राजकुमार, रोज की भांति गुरुदेव हमें पढ़ा रहे थे। अपराधी को क्षमा करना ही उसके लिए सबसे बड़ा दंड है। अचानक, आई बचाओ, हाय मरा, ये चीख पुकार कैसे मच गई? आओ देखते हैं। बाहर का दृश्य देख, ओह ये क्या चमत्कार है। अगले ही पल इन दुष्टों से निपटने के लिए अपनी दिव्य शक्तियों को भेजना होगा। वो दोनों दिव्य शक्तियां शत्रुओं पर टूट पड़ी। खचाक खच आई आ। ठीक उसी समय, अरे वो देखो, गुरुदेव के पीछे वही विचित्र गोला प्रकट हो रहा है। और इससे पहले कि कोई कुछ समझ पाता, ओह आओ दुष्टों, तुम्हारा अंत ही तुम्हें यहाँ लाया है। किरणों के उन दोनों के टकराते ही बड़ाम बड़ाम। लेकिन दूसरे क्षण, <coughs> ओह विषैला धुआं। फिर इससे पहले कि हम कुछ कर पाते, ठीक उसी क्षण <laughs> आखिर ये मेरे जाल में फंसी गया। ओह, अगले ही पल अब मुझे कोई नहीं रोक सकता। और वो उसे लेकर उस गोले में समा गया। इस तरह वो दुष्ट गुरुदेव का अपहरण करके ले गया। पूरी बात सुनकर trikaaldev की आंखें क्रोध से जल उठी। गुरुदेव के अपहरणकर्ता को मैं जीवित नहीं छोड़ूंगा। इस शुभ कार्य में हम भी तुम्हारे साथ हैं trikaaldev. तुम कौन हो मित्र? गुरुदेव की मानसिक शक्तियों के पुंज। हमें ही गुरुदेव ने उन दुष्टों से, उन दुष्ट शक्तियों से लड़ने भेजा था। ओह, हमें अविलंब गुरुदेव को ढूंढने निकलना चाहिए। तुम ठीक कह रहे हो। फिर तीनों महर्षि अग्निवेश की खोज में निकल पड़े। अभी वो कुछ ही दूर आगे बढ़े थे कि अरे ओह, trikaaldev, यही वो लोग हैं जो गुरुदेव को ले गए थे। तब तो इनकी मृत्यु निश्चित है। अगले ही पल तीनों कहर बनकर टूट पड़े उन लोगों पर। मेरी आगे तेरी एक नहीं चलेगी दुष्ट। ओह, ले मर भचाक। देवी नाम है मेरा, तुम जैसों की मौत हूं मैं। खचाक आ खच। मेरी शक्तियों से परिचित नहीं हो तुम, तुम लोग अभी। साक्षात काल हूं मैं। भचाक आ। Kaali khopdi ये सारा दृश्य अपने जादुई दर्पण पर देख रहा था। ओह, मेरे सैनिक हार रहे हैं, अब मुझे ही कुछ करना होगा। इधर trikaaldev और उसके साथी शत्रुओं से भिड़े हुए थे। खचाक आ हाय मरा। अचानक, रुक जाओ trikaaldev, वरना मैं तुम्हारे गुरु का अंत कर दूंगा। trikaaldev यही वो बादशाह है जो गुरुदेव को ले गया था। ओह, तो यही है Kaali khopdi. हाँ, तेरा गुरु मेरी ही कैद में है। यदि उसकी जान बचानी है तो खुद को मेरे हवाले कर दे, वरना। ओह, मजबूरी थी, उन्हें आत्मसमर्पण करना ही पड़ा। <laughs> टन समझदार है। ओह, ले चलो इन्हें। गुरुदेव की जान बचाना जरूरी है, वरना सबकी मौत बन जाता मैं। कुछ ही देर बाद Kaali khopdi के राज दरबार में। <laughs> इसके बल पर ही तो आजाद होने की कह रहा था ना, अब देख इसका हाल। सर, कल अमावस्या की रात इस कल अमावस्या की रात इस दिव्यास्त्र से तेरी बलि चढ़ाकर मैं विश्व सम्राट बन जाऊंगा। <laughs> तब तक ये यहाँ सुरक्षित रहेगा। ले जाओ इन तीनों को और विशेष बंदी गृह में डाल दो। कुछ देर बाद विशेष कैद खाने में गुरुदेव को बचाना होगा, वरना वो दुष्ट पृथ्वी पर कहर ढा देगा। लेकिन किरणों का ये घेरा तोड़ना असंभव है। काश हम किसी तरह इस बंदी गृह से निकल पाते। तभी एक आवाज़ ने उन्हें चौंकाया। इस कैद से तुम्हें मैं निकाल सकता हूँ दोस्तों। ये आवाज़ लगता है साथ वाली कोठरी में कोई है। आओ देखते हैं कौन है। trikaaldev ने रोशनदान से उधर झांक कर देखा। हैं बौना?
तुम छुड़ाओगे हमें? हाँ, परंतु इसके लिए तुम्हें मेरी कोठरी में आना होगा। अरे मूर्ख, अगर हम ये दीवार ही तोड़ सकते तो यहाँ से आज़ाद ना हो जाते। ओह <laughs> माफ़ करना मित्र, मैं इस बारे में भूल ही गया था। ठहरो, मैं तुम्हें अभी इस इस तरफ लाने का इंतजाम करता हूँ। ये क्या कर रहा है? ये क्या है? अरे ये तो वही गोला है जि, जिससे वो दुष्ट निकलते हैं। तभी सोच क्या रहे हो मित्र, इस गोले में समा जाओ, तुम तुरंत मेरे पास पहुंच जाओगे। को सोचकर trikaaldev और उसके साथी गोले में समा गए। जैसे ही वो दूसरी ओर निकले, हैं ये क्या, हम यहाँ कैसे आ गए? तुम कौन हो मित्र और ये क्या चमत्कार है? मेरा नाम बौनाराम है मित्रों, मैं एक आविष्कारक हूँ। ये चमत्कार मेरे इस कालचक्र कालचक्र यंत्र का है। ये मनुष्य को कहीं भी एवं किसी भी काल में ले जा सकता है। ऐसा एक यंत्र हमने Kaali khopdi के पास भी देखा है। क्या वो भी तुमने ही बनाया था? हाँ, वो यंत्र Kaali khopdi ने मुझसे ही छीनी थी और मुझे यहाँ कैद कर लिया था ताकि मैं उसके लिए और खतरनाक आविष्कार कर सकूं। लेकिन मैं मानवता की हत्या का जिम्मेदार नहीं बन सकता, इसलिए मैंने यहाँ से भागने के लिए पुनः इस यंत्र की ईजाद की है। वाह, तुम्हारे विचार तो बहुत ऊंच है मित्र। trikaaldev, हमें बातों में समय ना नष्ट ना करके तुरंत यहाँ से निकल जाना चाहिए। तुम ठीक कह रहे हो मित्र, बोलो कहाँ चलना है? Kaali khopdi के दरबार में। अगले ही पल बौनाराम की उंगलियां कालचक्र कालचक्र यंत्र के बटनों पर नाच उठी। अगले ही क्षण दूसरा बटन दबाने पर उसमें से स्वर लहरियों के साथ साथ किरणें फूटने लगी। अद्भुत, वाकई सारे उस गोले में समा गए। आओ मेरे साथ। अगले ही पल वो Kaali khopdi के दरबार में थे। वे रहे गुरुदेव, उन्हें छुड़ाना चाहिए। उफ, क्या हाल कर दिया है उस दुष्ट ने गुरुदेव का। लेकिन जैसे ही trikaaldev ने महर्षि अग्निवेश को छुआ, कड़ कड़ाक, धड़ाम, उफ, गुरुदेव तो Kaali khopdi के सुरक्षा कवच में कैद हैं। केवल दिव्यास्त्र ही इस कवच को काट सकता है। दिव्यास्त्र तो वो रहा, मैं अभी उसे प्राप्त करती हूँ। लेकिन देवी ने जैसे ही दिव्यास्त्र को छुआ, धड़ाम, आह, ये देख trikaaldev की आंखों में खून उतर आया। गुरुदेव को बचाने के लिए मुझे दिव्यास्त्र प्राप्त करना ही होगा, चाहे कुछ भी हो जाए। दिव्यास्त्र को हाथ लगाते ही भयंकर पीड़ा के दौर से गुजरने लगा उसका शरीर।
लेकिन trikaaldev के दृढ़ निश्चय के आगे सब बेकार था। सर, तभी ऐसा करके अपनी मौत को बुला लिया है तुमने, और तुझे जिंदा छोड़ना मेरी बहुत बड़ी भूल थी, जिसे अब मैं नहीं दोहराऊंगा। उफ, ओह, समाप्त कर दो इन चारों को। हम मिट्टी के खिलौने नहीं हैं दोस्तों, जिन्हें तुम ठोकर मारकर नष्ट कर दोगे। हम चट्टान हैं तुम्हारे लिए। भड़ाक, आ हाय, भचाक, आ स्यूं स्यूं, आ ई, खचाक, आ उफ उफ। शत्रु बहुत अधिक संख्या में है, हमें यहाँ से निकल लेना चाहिए। ये सोच बौनाराम यहाँ से निकलने का रास्ता बनाओ जल्दी। तुरंत ही बौनाराम ने अपना यंत्र निकाला और उसके बटनों से खेलने लगा। ये देख, ये लोग भागने की कोशिश कर रहे हैं, रोको उन्हें। उधर रास्ता तैयार हो चुका था। trikaaldev जल्दी आओ। तीनों उस गोले की तरफ भाग खड़े हुए। बौनाराम, ये सब तेरी वजह से हुआ, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। लेकिन किरण बौनाराम से टकराते टकराने की बजाय यंत्र से जा टकराई। धाड़, ओ अरे बौनाराम गिर गया, तुम चलो मैं उसे लाता हूँ। एक लंबी छलांग लगाई trikaaldev ने और बौनाराम को उठा लिया और अगले ही पल। इस कहानी को यहीं समाप्त करते हैं। इसके आगे कहानी पढ़ेंगे इसके पार्ट टू में। तो मिलते हैं इसके दूसरे पार्ट में, तब तक के लिए बाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट ज़रूर कर लेना। Thanks for watching my videos.